हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Nursing ki Duniya में। तो साथियों, फाइनली आज की जो नोटिस है बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेटिव एंड यूजफुल रहने वाली है, क्योंकि आज के वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं बिहार स्वास्थ्य विभाग में। साथियों, फाइनली यहाँ पे नोटिस जारी कर दिया गया है, तो चलते हैं हम देखते हैं और इसमें अपना नाम कैसे चेक करें। एंड इसके साथ ही एनएम दस हज़ार वालों के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी रहने वाली है। तो साथियों, वीडियो को स्किप ना करें, लास्ट तक जरूर देखें। चलते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं क्या कुछ यहाँ पे नोटिस जारी किया गया है। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले साथियों, आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आपके एक सब्सक्राइब से मुझे मोटिवेशन और आपको नोटिफिकेशन के साथ साथ इन्फॉर्मेशन भी मिलती है। तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लें। तो समय को न गंवाते हुए हम चलते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पे और देखते हैं कि इस नोटिस को कैसे चेक करना है, इस नोटिस में अपना नाम कैसे देखना है। ओके साथियों, तो दोस्तों अभी हम यहाँ पे स्टेट हेल्थ सोसाइटी बिहार यानी कि SHSB के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुके हैं। अब इसको स्क्रॉल करते हुए जब आप नीचे की तरफ आएंगे तो साथियों यहाँ पे जो है views board, notice board, advertisement, tender and result आपको देखने को मिल जाएगा। इसको स्क्रॉल करते हुए जब नीचे की तरफ आएंगे तो आपको रीड मोड का ऑप्शन दिखेगा। ओके, तो हम अभी रीड मोड पे क्लिक कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे ताकि स्क्रॉल करते हुए ये ऊपर नीचे ना हो। तो देखिए अभी हम इसको स्क्रॉल कर लिए हैं। अब यहाँ पे बहुत सारा यहाँ पे जो है SHSB के द्वारा बहुत सारा ऐसा पोस्ट है जिसका कि यहाँ पे नोटिस दिया गया है। वो पोस्ट क्या क्या है आप देख पा रहे होंगे साथियों। यहाँ पे जो है देख लीजिए डर्मेटोलॉजिस्ट, मतलब बहुत सारे ईएनटी डिपार्टमेंट, मेडिसिन, बहुत सारे ऐसे डिपार्टमेंट हैं जिनका कि यहाँ पे लिस्ट जारी कर दिया गया है। तो इसी प्रकार जो है यहाँ पे दस हज़ार सात सौ नौ का भी आएगा, ठीक है। तो अब इसकी क्या कुछ गाइडलाइंस है, इसको हम डाउनलोड करते हैं और पढ़ते हैं और समझने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले देखिए इसमें क्या है, डर्मेटोलॉजिस्ट वाला हम देख लेते हैं साथियों। तो फाइनली यहाँ पे पीडीएफ डाउनलोड हो चुका है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे आठ दो दो हज़ार तेईस ये नोटिस जारी किया गया। सॉरी साथियों, टाइम ना मिलने के कारण मैं रात को ये वीडियो अपलोड नहीं कर पाई, ठीक है। अब देख पा रहे होंगे कि राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन यानी कि एनएचएम नेशनल हेल्थ मिशन के अंतर्गत विज्ञापन संख्या एक दो हज़ार बाईस के तहत राज्य में स्वास्थ्य की बेहतर सुविधा यहाँ पे मुहैया कराने हेतु जो है यहाँ पे जनहित में सदर अस्पताल विशेषज्ञ चिकित्सक जो है डर्मेटोलॉजिस्ट के संविदागत पदों पर चयनित उल्लेखित अभ्यर्थियों को उनके योगदान करने के स्तंभ छः में अंकित मानदेय पर नियोजन करते हुए सम्मुख स्तंभ फाइव में अंकित सदर अस्पताल में पदस्थापन किया जा रहा है। देखिए पहले जो था इनका, आप देख पा रहे होंगे इनका एप्लीकेशन नंबर, अभ्यर्थी का नाम, डॉक्टर यहाँ पे जो भी है, इनका डेट ऑफ बर्थ, पद स्थापन, अस्पताल यहाँ पे देख लीजिए, ठीक है। एंड इनको जो है कितना सैलरी मिलने जा रही है पदस्थापन करने के बाद, वो आप लोग देख पा रहे होंगे। तो देखिए यहाँ पे कितनी बड़ी रकम है। एंड यहाँ पे उपयुक्त सभी नवचयनित अभ्यर्थियों के द्वारा जितने भी यहाँ पे ऐसे कैंडिडेट हैं उन सभी के लिए यहाँ पे जो है ये नोटिस जारी की गई है, जिसमें बताया जा रहा है दिनांक 25 फरवरी 2023 तक उपरोक्त जितने भी यहाँ पे स्पेशलाइज्ड डॉक्टर हैं उनके नाम के सामने अंकित फाइल में पदस्थापन स्थल में संबंधित जिला स्वास्थ्य समिति में अपना योगदान देना सुनिश्चित करें। एंड ऐसे ही आप लोग दस हज़ार सात सौ नौ वाला भी जब आएगा साथियों तो कुछ इसी प्रकार यहाँ पे बात की जा रही है नॉन ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट यानी कि एनओसी की, तो आप लोग का भी कुछ ऐसा ही होगा। तो देख लीजिए कि क्या कुछ रहने वाला है। तो योगदान के पश्चात बॉन्ड का एक एकारनामा के लिए यहाँ पे जो है यहाँ पे बनाना होगा, जो किससे बनाना होगा, सिविल सर्जन से। यहाँ पे देख लीजिए नॉन जुडिशियल स्टाम्प पेपर जो है यानी कि एनओसी लागू होगा, जो कि स्वास्थ्य प्रमाण पत्र जो सिविल सर्जन यानी कि सीएस के द्वारा बनाया जाएगा। एंड तीन तीन दो हज़ार तेईस तक प्रभारी मानव संसाधन यहाँ पे स्वास्थ्य समिति बिहार पटना के समक्ष स्वयं उपस्थित होंगे, ताकि राज्य स्वास्थ्य स्तर जितने भी हैं स्वास्थ्य समिति में उनका एकारनामा संपन्न हो सके। इसको एक एक करके आप लोग देख लीजिए। और ये जो है ये ग्यारह वर्ष तक किया जा रहा है। साफ साफ यहाँ पे बता दिया गया है कि नियोजन पूर्णतः संविदा के आधार पर ग्यारह माह के लिए किया जाएगा, ठीक है। क्योंकि नवचयनित अभ्यर्थियों के संतोषप्रद कार्य, अगर आपके कार्य अच्छा रहा तो अगले साठ वर्ष की आयु तक जो है यहाँ पे स्वीकृति राशि की उपलब्धता होने पर इन्हें पहले उसके बाद जो है विस्तार किया जाएगा। तो ये फिलहाल यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे है यानी कि संविदा पे है, तो इसीलिए इसको ग्यारह माह दर्शाया गया है। लेकिन BTSC BTSC अगर दस हज़ार सात सौ नौ की आती है तो आपको ऐसा लाइन देखने को नहीं मिलेगा साथियों। बाकी लाइन बाय लाइन अगर आप लोग पढ़ना चाहते हैं तो इसको पढ़ लीजिए। ये पीडीएफ आप SHSB के ऑफिशियल वेबसाइट से भी पा सकते हैं। अगर आप वहां से डाउनलोड नहीं कर पा रहे हैं तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल Nursing ki Duniya, Nursing ki Duniya भी ज्वाइन करके ये पीडीएफ आप पा सकते हो साथियों। वहाँ पे जैसे ही आप SHSB लिख देंगे मैं ये पीडीएफ वहाँ पे सेंड कर दूंगी। ओके साथियों, तो कैसी लगी ये वीडियो? I am sure कि इस वीडियो से आप संतुष्ट होंगे तो वीडियो को लाइक करेंगे और चैनल पे पहली बार होंगे तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करेंगे। तो मिलते हैं हम साथियों next informative and authentic video के साथ। तब तक ले चैनल पे बने रहें। बाय बाय, टेक केयर साथियों।